दोस्तों, आज मैं आपके साथ दो चीज़ डिस्कस करूँगा। पहले तो कि मार्केट क्यों गिर रहा है और दूसरा इस स्थिति में हमें क्या करना चाहिए, आपके लिए सबसे बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। पहले बहुत काम की बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, जो पहले भी मैंने कुछ वीडियोस में कहा है कि हमेशा ध्यान रखिए कि जब मार्केट चढ़ता है तो आस्ते आस्ते चढ़ता है, पर जब मार्केट गिरता है तो हमेशा तेजी से ही गिरता है। ऑलवेज रिमेंबर, तब घबराए मत, मार्केट ऐसा ही है, ऑलवेज हमेशा ही ऐसा रहा है। अपने रिसेंट एग्जाम्पल ही लेते हैं ना। अब देखिए फर्स्ट सितंबर को यानी एक तारीख को निफ्टी फिफ्टी था 17,076 में और 18 अक्टूबर को उसने नया हाई बनाया, it was a record high of 18,477, यानी डेढ़ महीने में इतना क्लाइंब किया। अब आप देखो जब गिरा है तो कैसे गिरा है। अब ये 11 दिन में बेसिकली 18,100 से आज आ गया है 17,026 में, यानी फर्स्ट सितंबर में जो लेवल था निफ्टी फिफ्टी का उससे भी नीचे गिर गया है सिर्फ 11 दिन में। और इसके पीछे मेन कारण रहा है एफ आई आईज का, यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, जिन्होंने 15,000 करोड़ वर्थ ऑफ स्टॉक्स बेचा है कैश सेगमेंट में in the past one week. In fact कल भी एफ आई आईज ने 5,785 करोड़ वर्थ ऑफ स्टॉक्स बेचा है कैश सेगमेंट में। तो almost in the last 8 days F I Is have sold more than 20,000 crore worth of stocks. और वहीं डी आई एस का बात करें यानी डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, तो पिछले एक हफ्ते में they have actually bought 3,700 crore worth of stocks in the cash segment. और अगर कल का बात करें तो कल भी उन्होंने एक्चुअली खरीदा है स्टॉक्स वर्थ रुपीज अराउंड 2,300 करोड़। तो यहाँ कैलकुलेशन एकदम साफ एकदम क्लियर है कि देखिए पिछले 8 दिन में एफ आई एस ने कितना बेचा टोटल मिला के अराउंड 20,000 करोड़ और डी आई एस ने कितना खरीदा टोटल मिला के अराउंड 6,000 करोड़। तो स्टिल नेट अराउंड 13,000 करोड़ का स्टॉक्स बिका है इन द कैश सेगमेंट। तो ऑब्वियसली मार्केट का तो गिरना ही था। अब आपको लगा कि भाई मार्केट इतना गिर गया, मेरा पोर्टफोलियो का तो बुरा हाल हो गया है। वैसे देखा जाए तो मार्केट कोई बहुत ऐसा भी नहीं कि बहुत जबरदस्त गिरा हो, but it's not like you know like they have been a mayhem और करेक्शन, इसको करेक्शन भी नहीं बोलेंगे क्योंकि वैसे देखा जाए 18 अक्टूबर को जब निफ्टी 50 ने नया हाई बनाया था ऑफ 18,400, तो आज के दिन 17,027 है, तो बेसिकली अराउंड 8% ही गिरा है from its all time high, 10% तक भी नहीं गिरा है। देखिए जब करेक्शन आता है ना तो वी एक्सपेक्ट कि कम से कम 15 टू 20% का आए, then it's called the correction, at least 15% plus होना चाहिए। हाँ, हो सकता है नेक्स्ट वीक और गिरे, हाँ अगर 50% के भी बाद आता है तब आप बोल सकते हैं इट्स अ प्रॉपर करेक्शन। तो बेसिकली करेक्शन के हिसाब से अगर देखा जाए तो आधा ही गिरे, आधा गिरना बाकी है। <laughs> तो आपको लग रहा है कि भाई आधा गिर जाए तो और मेरा 7-8% जा सकता है, ये जरूर जा सकता है। इनफैक्ट अगर क्रैश हो गया तो आपका <laughs> you know crash means around 25 to 30% नीचे जाना।
तो अगर वैसा होता है तब समझ लो कि वेल, पोर्टफोलियो एक बार तो हिल जाएगा आपका, स्पेशली अगर आपका मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स हो। देखिए हमेशा ध्यान रखिए, जब मार्केट गिरता है ना तो मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक ज़्यादा इफेक्ट होते हैं, वो लोग और ज़्यादा तेजी से गिरेगा। They can go down by 50 to 60% if there is a crash. Correction भी आता है, अगर 15% ओवरऑल निफ्टी 50 गिरता है तो समझ सकते हो अराउंड 25 टू 30% तक गिर सकता है if invested in small and mid cap stocks. तो बी केयरफुल, इट्स नॉट कि भाई अब आपको पैसा निकाल देना चाहिए, बिकॉज पता नहीं ना क्या होगा नेक्स्ट वीक। हो सकता है नेक्स्ट वीक वापस मार्केट बढ़ जाए, हो सकता है एक हफ्ते में नया हाई टच कर जाए। वैसे नया हाई टच करने का चांसेस कम है बिकॉज हमेशा मार्केट आस्ते आस्ते बढ़ता है। But if again starts rising, then maybe in 2 weeks time it can reach a new high, or maybe next month में it might reach 20,000. Anything is possible. तो टाइम करना मार्केट बहुत मुश्किल है, no one is going to happen. So इस समय आपको क्या करना चाहिए, what should be your strategy? देखिए स्ट्रैटेजी एकदम सिंपल है, दो तरह का स्ट्रैटेजी आप यूज कर सकते हो। पहला तो मार्केट गिर रहा है, एसआईपी करते रहिए, डेली कुछ ना कुछ खरीदते रहिए। जिन स्टॉक्स में मन आपको खरीदने का, जो स्टॉक्स आप बहुत दिन से सोच रहे थे खरीदने का पर खरीद नहीं पा रहे थे ड्यू टू हाई वैल्यूएशंस, उसमें आप पैसा कुछ कुछ डाल सकते हैं। This is an opportunity which you are getting to invest. या आप वेट करके और मार्केट गिरे और उसके बाद आप इन्वेस्ट करो। पर देखिए टाइम करना सिर्फ मुश्किल है, तो प्रेफरेबल यही रूट रहेगा कि अगर आपको और इन्वेस्टमेंट करना है तो आप शुरू कर दो इन्वेस्ट करना, आस्ते आस्ते करो। होगा क्या कि अगर मार्केट गिरती भी रहेगा तो आपका बेसिकली कम में आप खरीदते भी रहोगे। तो I feel that should be a better strategy rather than waiting for the market to fall and then climb up. क्योंकि हो सकता है मार्केट इस तरह से साइडवेज चलते रहे, हो सकता है गिरे बढ़े फिर गिरे फिर बढ़े, तो क्या क्या आप तो घबरा जाओगे भाई करे क्या, आप वेट ही करते रह जाओगे। अगर वो इन्वेस्ट करना है तो इन्वेस्ट करना शुरू करें, अच्छा अपॉर्चुनिटी है। और अगर आप सोच रहे हो कि भाई मेरा पूरा 100% इन्वेस्टेड है और मुझे यू नो अब क्या करे समझ में नहीं आ रहा है, then at this stage you can take out some money from the market. अगर आप 100% इन्वेस्टेड है, मतलब मैं सजेस्ट करूंगा कि यू नो आस्ते आस्ते maybe you can bring that down to maybe 80% और 75% and then you know wait. अगर क्रैश आता है, अगर मेजर करेक्शन होते हैं, then that would be an opportunity to again invest in the market. It's not easy, I tell you. जब यू नो मार्केट में चारों तरफ न्यूज़ में एकदम सब मायूस रहते हैं और ऐसा रहता है कि यार मतलब क्या होगा, कहाँ जाएगा मार्केट। और यू नो जब मार्केट से तेजी से गिरता है ना, तब 30-40% भी मामूली लगता है, लगता है कि यार 50-60% गिर जाएगा, हो सकता है 10,000 तक ही गिर जाए, 10,000 टच कर जाए, ऐसा फीलिंग आता है। उस समय it's not easy to invest because आपको लगता है यार और गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, यार जो इन्वेस्ट करे उसमें और नुकसान ही हो रहा है, जब भी इन्वेस्ट करे और नुकसान हो रहा है। वेल, ये है stock market का, because when you investing in stock market you have to take that into your stride that it is a risky instrument. It is a risky instrument in the short term, ये भी ध्यान में रखिए। It is not a risky instrument in the long term. Long term में it is one of the safest. In fact I tell you safest इसलिए है बिकॉज इसमें आपको सबसे हाई रिटर्न्स मिलना ही है लॉन्ग टर्म में।
The fact shows ना, मैं 10-20 साल पहले का फैक्ट्स नहीं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, मैं पिछले 100 साल का फैक्ट्स लेके आपके साथ बात कर रहा हूं। In the last 100 years stock markets have given the best returns. देखिए हम लोग का इंडिया में तो 100 इयर्स का हिस्ट्री नहीं है, पर अगर एस एंड पी 500 का 100 साल का अपने हिस्ट्री देखे तो आप देखोगे any day, any day stock market has given the best returns of all the asset classes. और अपना भी हिस्ट्री अराउंड 50 इयर्स का देखोगे तो definitely stock market has given the best returns. अब किसी से भी कंपेयर कर लो ना, from real estate to gold to crypto, तो देखिए अभी आया है, पर ये तीन मेजर इंस्ट्रूमेंट्स है और ऑब्वियसली फिक्स्ड डिपॉजिट्स तो रही है। आप कंपेयर करोगे इन द लॉन्ग रन में stock market overall has given the best returns. तो देखिए लॉन्ग टर्म गेम में तो आपको कोई इशू नहीं है, आपको अपॉर्चुनिटी मिला आप खरीदो प्रेम से। शॉर्ट टर्म में तो देखिए अब ये ट्रेडिंग में तो ऐसे ही है, ट्रेडिंग में तो बस आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको स्टॉप लॉस जब आए तो उसको निकल जाना है वहां से, बिकॉज अगर आप वेट करोगे कि गिर रहा है वापस बढ़ेगा तो आपको हो सकता है और नुकसान हो। ट्रेडिंग में you have to be quick, you have to be nimble, बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो बहुत नुकसान खा जाओगे आप ट्रेडिंग में। तो be careful when you are trading. और in the long term well the game is on your side, <laughs> so you don't have to really worry about it, because eventually आपका अच्छा गेन होना है, आपका कमाई होनी है। इनफैक्ट लॉन्ग टर्म प्लेयर्स को तो खुश होना चाहिए कि मार्केट गिर रहा है, ठीक है, उनका फिलहाल उनका जो प्रेजेंट पोर्टफोलियो उसमें जरूर फर्क आ रहा है, पर overall it's an opportunity to invest actually. So for long term investors go ahead and start doing SIP. This is the best time to start entering the market. जो नहीं घुसे मार्केट में वो अब घुस सकते हैं। This is an opportunity for them as well. बस ध्यान में रखिएगा, उत्साह में ज्यादा मत खरीद लीजिए एक दिन में, क्योंकि और गिर सकता है। तो you know it's not important गिरे या बढ़े, आप आराम से आस्ते आस्ते लेते रहो ना। That's the best way to play the market. उसमें क्या होगा ना, आप स्ट्रेस फ्री भी रहोगे, but at the same time आपको अपना टेम्परामेंट भी जानना है। देखिए some people have that gambling temperament in them, they can not do like this. Well for those people, well the game is all yours and you should play according to your temperament. I feel it is very important. अगर आप अपना टेम्परामेंट के हिसाब से गेम नहीं खेलोगे ना, तब यू विल लूज। तो if you feel that your temperament is on the gambling side, थोड़ा सा आप उसको यू नो सेडेट कर दो and you play like that. Maybe you can take bigger bets than the other people. But अगर आपका टेम्परामेंट है वे आप यू नो स्ट्रेस हो जाते हैं, अगर आपका पोर्टफोलियो में काफी इफेक्ट हो तो काफी गिरता है, then do the SIP way. That's the best way for you and that's the best for, for most of the people. Overall long term game में ही फायदा है। देखिए all the people who have created wealth in the world, they have played long term game, they have been investors. आप बहुत कम ट्रेडर्स के बारे में सुनेंगे जो एक्चुअली रियल वेल्थ क्रिएट किए। तो आप इन्वेस्टर है तो घबराइए मत, लॉन्ग टर्म गेम खेल रहे हो तो घबराने का कोई बात ही नहीं है, आपका फायदा होना है, मतलब it's guaranteed kind of. I can tell you it is almost guaranteed, at least that what the last 100 years has shown.
सो, अब लॉन्ग टर्म खेलो, अब लॉन्ग टर्म बोले कि भाई कितना लॉन्ग टर्म, थोड़ी मैं सौ साल तक जिंदा रहूंगा तब खेलूंगा। आपको सौ साल तक नहीं खेलना, आपको केवल दस साल तक खेलना है। आप देख लीजिएगा, अगर आप दस साल तक भी रखते हो ना स्टॉक्स तो आपको मच बेटर रिटर्न्स मिलने वाला है। मैं बता दूं वैसे फिगर क्या है, जनरली क्या है, अगर आप फिफ्टीन ईयर्स टू सेवनटीन ईयर्स तक आप रखते हो तो you can be rest assured तो you will get very good returns. वैसे ही जितना कम ड्यूरेशन में आप रखोगे उतना क्या है, the chances of getting high returns reduces as well. इसलिए it's a long term game, ध्यान में रखिए, it's a long term game. Yes, you can definitely fiddle with the stocks. जब कोई सेक्टर अच्छा चल रहा है, कोई स्टॉक अच्छा चल रहा है तो लेट इट रन और रहो, पर ऐसा नहीं है कि भाई उसके साथ हमेशा बना रहना है। ऐसा नहीं कि you know you just close your eyes और खरीद लिया स्टॉक और फिर भूल जाओ, नहीं, that way you can not play this game. आपको ट्रैक तो करना ही पड़ेगा कि आप कौन से स्टॉक लिए, और उसको ट्रैक करना बहुत ज़रूरी भी है, बिकॉज यू नेवर नो, बड़ा सा बड़ा कंपनी भी खराब परफॉर्मेंस दे सकता है for long period of time. अब आप एच यू एल को ले लो, हिंदुस्तान यूनिलीवर, अब ये तो एफ एम सी जी स्टॉक है, इसमें क्या खराबी हो सकता है? The top F M C G stock in India, M N C company, ये तो भरना ही है। वेल, आपको बताता हूँ कि दो हज़ार से दो हज़ार दस तक दस साल में दिस स्टॉक हार्डली मूव्ड। मतलब अगर आप उस समय आप इसमें अगर आपका पोर्टफोलियो का मेजर अमाउंट इसमें लगा होता तो आपका पोर्टफोलियो कहीं बढ़ता ही नहीं, कहीं आगे जाता ही नहीं। तो इट इज़ नॉट नेसेसरी कि कोई स्टॉक लगा के आप पहले लोग बोलते थे यार हम तो इसको रख लेंगे, ये कंपनी तो आगे बढ़नी है, आराम से छोड़ देंगे। ऐसा नहीं चलता आज के दिन, आपको ट्रैक करना जरूरी है। हाँ, अगर आप ट्रैक नहीं कर सकते हैं फिर आप निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स या निफ्टी मिड कैप का इंडेक्स लेके आप भूल सकते हो, तो वो भी आप कर सकते हो। बट अगेन यू नो उसमें फिर मजा क्या है कि पैसिव इन्वेस्टिंग ठीक है, आपके रिटर्न्स तो तभी भी आएंगे, but if you want the high returns, if you want to create alpha, मतलब आपको बेटर रिटर्न्स चाहिए, much better than the Nifty fifty और द निफ्टी मिड कैप, तब आप देखिए डायरेक्टली करोगे तो definitely you get much better returns and it's going to be real fun also. आपका नॉलेज भी बढ़ेगा, आपको मजा भी आएगा खेल के। So that's how you should do it. Now it's the time to invest if you are long term investor. घबराइए मत यार, ये तो अच्छा मौका मिल रहा है आपको, you should take it as an opportunity. तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और इसी टाइप के मैं और इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके सामने लाता रहूंगा। Thank you very much for listening to me. Bye bye and take care.